आज बनाएंगे पूजा में प्रयोग होने वाले बतासे, जो कि हम मोस्टली मार्केट से लेके आते हैं, बट क्या आप जानते हैं कि इन्हें घर पर बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ तीन से चार मिनट में आप ये बतासे बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की, शुरू करते हैं। होममेड बतासे बनाने के लिए गैस में हमने एक नॉनस्टिक की कढ़ाई रखी है। इसमें हम एक छोटी कटोरी की जितनी चीनी डाल देंगे। ये लगभग सौ ग्राम की जितनी चीनी होगी। इसी के साथ साथ मैं इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल दूंगी। बस इतना ही पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। हमने गैस ऑन कर दी है और इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए चीनी के घुलने तक इसे पकाएंगे। तो इसे छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते रहिए, नहीं तो जो चीनी है वो नीचे से चिपक सकती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि जो चीनी है वो मेल्ट होना शुरू हो गई है। तो फ्लेम को इस टाइम पे हमें लो मीडियम के बीच में ही रखना है। ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी जो है हमारी वो घुलना स्टार्ट हो गई है। तो बस इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो चीनी है वो शक्कर जैसी बनने लगेगी। तो साइड से आपको समझ में आएगा कि ये वापस फिर से क्रिस्टल फॉर्म में चेंज होने लगेगी, किनारे किनारे इसमें चीनी जैसी चिपकने लगेगी। तब आपको समझ जाना है कि ये हमारी जो बतासे के लिए ये मिश्रण है वो परफेक्ट बनके तैयार हुआ है। तो बस इसे चलाते रहिए। आप देख सकते हैं कि अच्छे से इसमें बबल भी आ रहे हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा। ये बेकिंग सोडा है जो खाने वाला मीठा सोडा है, तो एक डेढ़ चुटकी के जितना डाल दीजिए, ज़्यादा नहीं डालना है। ये देखिए हाथ से ही डालिएगा और इसे कंटिन्यू चलाएंगे। इससे क्या होगा कि इसमें बबल आएंगे और हमारे जो बतासे हैं वो फूले फूले बनेंगे। आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से फूल रही है। और जब ये अच्छे से जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाए तो आपको अगर छोटे-छोटे बतासे बनाने हैं तो छोटे वाले स्पून से डालिएगा इस तरीके से। और ये काम आपको बहुत फास्ट करना होता है क्योंकि ये जो चीनी है वो बहुत जल्दी जम जाती है। घर में एक दो लोग हैं तो आप उनकी भी मदद ले सकते हैं। तो बस मैं यहाँ पर छोटे वाले बतासे बना के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हम इसमें डालते जाएंगे और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये चीनी थोड़ी सी जम जाएगी। तो इसे फिर से हल्का सा गर्म कर लीजिए और फिर से बतासे बना लीजिए। बट दोबारा गर्म करने से इसका जो कलर है हल्का सा डार्क हो जाता है। ये देखिए कितने बढ़िया से दो मिनट में ही बतासा अपने आप ही निकल आएगा। एक ये जो हमने थाली ली थी इसको हमने थोड़ा सा तेल लगा के चिकना कर लिया था और ये देखिए कितने बढ़िया हमारे बतासे बन के तैयार हो गए। एक दो मिनट में ही अच्छे से सेट हो जाते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे बहुत ही शानदार बतासे जो हैं वो बिल्कुल बनके तैयार हैं। तो अब से अगर आपको बतासे बनाना हो तो घर पर आप इस तरीके से पूजा के लिए बना सकते हैं। कम ज़्यादा जितने चाहें उतने बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है, दो से तीन मिनट का टाइम ही लगता है। I hope कि आपको हमारा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। पसंद आया हो तो हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।